नंशक्ता शिक्षारतियों आज हम अपरले डिजाइन की सिद्धान्त के बारे में चर्चा करेंगे जैसा कि हम जानते हैं डिजाइन की सिद्धान्त डिजाइन के तको की उपयोग के लिए दिशानिर देश हैं इनका उप्योग अलग-अलग परिधानों के निर्माण, चर्चा और मुल्यांकन के लिए किया जाता है डिजाइन के तत्मों को अच्छी तरह से विवस्तित करने के लिए सिद्धानतों का आविधन आविशक है पाठक को या विशलेशन करने के लिए प्रोसाहित किया जाता है कि कपड़ों के रशनात्म निर्माण में, कपड़ों के विंडो डिस्प्ले में और फैशन पत्रिकाओं में डिजाइन के सिद्धानतों का उप्योग कैसे किया जाता है अब हम सबसे पहले डिजाइन के प्रिंस्पल लाय के बारे में चर्चा करेंगे. डिजाइन बनाने के लिए रेखाओं या आकर्तियों का पुनावरती उप्योग लाय कहलाता है. डिजाइन में लाय एक संगटित, गतिविदी की भावना देती है तथा एक दिशा में होती है किसी भी कपड़े में डिजाइन के तत्वों का लैबद्य उप्योग दश्यक की आँखों को डिजाइन की ओर आकर्शित करता है और इस कपड़े से बने वस्त को निरंतर्ता प्रदान करता है. डिजाइन में लाय हम प्रवाहित रूप से स्पस्ट और शुक्ष्मता से वर कर सकते हैं. वस्त में लै इस दिशा की ओ जाती है जिस दिशा में शरी की गती होती है. लैबर डिजाइन वाले वस्त शरी में वास्तिविक्ता गती को बदान करते हैं लेकिन शरी की गती कपड़े में लैबद्ता नहीं देती है. वस्त में लैबद्ता तभी दिखती है प्रकार से सजित किया जा सकता है जिसमें सबसे पहला है रिपीटीशन जिसे पुनावती कहते हैं एक ही डिजाइन तत्व का बार-बार उपयोग और अलग जगह में उपयोग पुनावती कहलाता है किसी भी कपड़े में डिजाइन पैटन बनाने में डिजाइन की किसी भी ए 36 दिशा में ले जाती है, जैसे कि इस diagram में दिखाया गया है कि एक frog है, जिसमें की zigzag line बनी हुई है, तो ये हमें इस वस्तर में zigzag motion की और आकशित करी है, जो की 36 दिशा में जा रहा है, जिसमें की diagonal lines ना यूज करके हमने curve line को यूज करा हुआ है, curve line जो है, वो 36 दिशा में move कर रही है, तो हमारी आखों को 36 दिशा की ओले जा रही है, और जिसमें की diagonal line जो आपस में मिल रही है, एक point में, वो हमारे neck में V-shape को प्रदान कर रही है, अब हम आते हैं, ले किसी भी कपड़े में दूसरे तरह से भी उसमें लाई जा सकती है, या जिससे कह सकते हैं कि वस्त अनुकरम भी एक दिशात्मक्ट सिद्धान्त है, या जदी अनुकरम में प्रतेक इकाई का अपना अर्वत होता है तो अपनी इस्तिती की निधारित करता है, जो अनुकरम को अस्तित्व में लाने के लिए शंकला को दूराना नहीं पड़ता है, जयसे कि इसमें दिखाया कि जो उपर का टॉफ है उसमें और वोर्डिक लाइन है वो एकर ह्फेयल है लेकिन removed color-matic भूब हमें उसका एक Πारिकॉले सिक्वेंस है मिलग सबसे पहले यह से वहा थे ठैप पर फार ब्लैक है फिर वाइट लाइन फिर ब्लैक लाइन तो एक पर्टिकुलर सिक्वेंस को फॉलो करते हुए उसमें डिजाइन को क्रिएट किया गया है दूसर तरीका यह है कि हम कपड़े मेले क्रमांतरन जिसे अल्टरेशन कहते हैं कि द्वारा हम शदित कर सकते हैं एक ही क्रम मे जैसे कि इस डिजाइन में दिखाई पड़ा है जो इसमें साइड में जो मोटीव बने होए है डिज वो औरेशन में नूदिन होए है और तोयो हमारा क्या alteration method है जिसके तुरू design में हम रिदम क्रिएट कर रहे हैं जो दूसरा method है means gradation gradation के तुरू भी हम यह भी एक सिद्धान लेस सिद्धानत के अंतरगत है जिसमें कि हम gradation के तुरू हम design में ले उत्पन कर सकते हैं शरित कर सकते हैं किसी भी design में design तत्वों का प्रयोग करके शंखला बनाई जाती है किसी शंखला में परिवर्तन की प्रक्रिया को बढ़ते या घटते करम में कुछ रेणी करन कहते हैं जैसे कि हमने इसमें हमको ने कलर के थूर और जो हमारा ड्रस दिखाई गई है ड्रस में क्या है कि जो मिस अगर हम लोवर शेड और शेड टूवर्स टिंट क्रियेट करके हमने इसमें ग्रेडेशन अस्टेरी करन दिया है जिससे की एक बढ़ती हुई या घटती शंकला हमें दिखाई पाड़ी है कलर के थूर एक दूसा में जिसमें हम टांजीशन जिसे हम कहते हैं टांजीशन या परिवर्तन के के लिए कोई विराम, बिंदू, चरण और अलग स्थान नहीं है जैसे सरनाच में वस्त जो असानी से बदलते आकरती का अनुसरांट करते हैं और इस तरह वस्त में ले उत्पन करते हैं जो की परिवर्तन सिधान्त का परिगाम है जैसे कि पहली वाली पिक्चर में आपको कर्व आ रहा है और लेकिन वो इतनी स्मूधली कर्व किया गया है और इसमें दोनों कपड़ों को जोइन किया गया है जिसी जो टांजिशन हो रहा है वो दैट इस गिविंग स्मूध एफेक्ट एक हमें बहुत ही अबरप्ट से नहीं दिखाए पड़ है स्मूध कपड़े में एक रिदम क्रेट कर रहा है वैसे ही दूसिए हमारा गाउन है जो आफ शोल्डर गाउन है जिसमें और इन डाप य९ॉजट कॉलर की कौपडलों के कांपिनेशन यूज़ कर गया है और उसके सेंत्र में ओपनिग है और इसके सेंके बॉर बैक में वाइट कृ रहा है और जो टांजीशन है वह बहुती स्मूध है और डेकिस क्रेटिंग देटिंग देटिंग वेरी सिस्टेमेटिक रिदम विद टांजीशन बाइ फॉलिंग टांजीशन एकॉर्डिंग टूब बॉडडी शेप रिडिशन की थुरू भी हम रिदम कर सकते हैं जिसे वी क कहते हैं विकरण द्वारा लग अलग दिशाओं में उत्पन की जाती है और जो शक्तिशाली प्रभाव देती है विकरण किसी भी डिजाइन में एक धूरी से बाहर दिखाई देता है जिसमें कोई केंद्र बिंदू होता है विकरण एक शक्तिशाली लग बनाता है और अभ इसे वाला जो पोश्चन है उसी में क्या है कि एक बिंदू से तीन त्री डिरेक्शन में उस वह अपना स्पैड हो रेडियेट हो रहा है और उसके डिजाइन दिखाएगे हैं कि जैसे कि एक आपका उपर वाले में जिसे लॉइन क्लॉथ क्या सकते हैं लॉइन क्लॉथ को एक निट है कि अटरा गया है वैसी उपर हमारा एक इस में टॉप है टॉप में हमारे स्वेस्ट में वह चारों दिशाओं में रेडियेट कर रहा है थूझ गैडर गार्मेंट में जो हमारा अपर वेस्ट पोर्शन से उसमें gagas डाली गई है और जो की नीची की oisode कोरेके Presa में जा रही है तो यह हमारा एक another method है जिसके lie में unsere में प्रिद्म केट कर सकते हैं अब हम आते हैं अज दूसरे प्रिंसिपल में डिजाइन के, डिजाइनिंग का जो दूसर प्रिंस्पल है, वो है अमारा प्रभाव, जिसे हम एम्फेसिस कहते हैं, प्रभाव का मतलब है डिजाइन तत्व का प्रयोग करके डिजाइन में केंद बिंदू का निर्मान करना, जोकि रूची का सबसे महत्मून केंद्र होता है चुकि वस एवन परिधान का मुख दर्श उद्धेश पहने वाले को आकशित करना है, कपड़ों में जोर कार्यत्मक विवरणों के सामावेश के साथ आकशित विवरणों के माध्यम से बनाया जा सकता है, जैसा कि हम इस पिक्चर में देख रहे हैं, कि जो पहला है उसमें लाइन डियागराम उसमें फ्रॉक है, फ्रॉक में जो डिजाइनिंग करी गई है, डिजाइनिंग की थ्रू एंफिस किया गया है, यह डिजाइनिंग आपकी एंबर्डी के थ्रू भी हो सकती है, यह डिजाइन आपकी पेंटिंग के थ्रू भी हो सकती है, या किसी पैश व गई हैं जो हमें एम्फेसिस देडिये तुवर्स डाट वेस्ट टू दा लोवर पोजिशन और मिट पोजिशन ऑफ दा स्कुर्ट नौ विए कमिंग तुवर्स अनुपात दूरी आकार मात्रा और भागों की तुलात्मग संबंधों का परिणाम है अनुपात एक आयामी दू आयामी रूपों पर लागू हो सकता है वस्त के डिजाइनिंग में अनुपात विशेश रूप से महत्पूर है वस्तों का समग आकार वस्तों के सभी भागों के समानुपातित होना चाहिए कपड़ों में कार्यात्मग और सजावती विशेशताएं समगर परिधान के मलगा की हमारा कोई गार्मेंट है और मिल्ग का है उसमें रहा हुआ हुआ आधर पर आणमेमिन और अगार में कैसे पी सब्सक्राइब का प्रपोर्शन है उसमें प्रपोर्शन मारे मेंशन उचाहिए अदरवाइज इट विल गिव दा अब्रप्ट लुक टूवर्ज दा गार्मेंट जैसे कि अभी इसमें दिखाया गया है पिक्चर में कि आपका जैसे इसकल्ट और टॉप है वह प्रपोर्शन लेकिन उसमें प्रपोर्शन हमारा मेशन होना चाहिए तक हमारा डिजाइन प्रिंसक्पल जो है ए प्रपोर्शन देट व क्तुर्छ बंबंत सब्सक्राइक सत्यृई दायक सतिति से होता है किसी वह बよし अवर करीधान में संध...' ईसा अरांदायक प्रभाए एवम भावना है जो रंगों वा आकरतियों की केंद्र को चारों और रखकर इस प्रकार प्राप्ट किया जाता है कि केंद्र के प्रतेक और एक समान आकर्शिन बना रही। संतुलन डिजाइन का वह सिद्धान्थ है जिसमें विभिन सामगरी के संयोजन में समानता वा समायोजन आ जाता है यदि वस्त्र एवंपरीधान के डिजाइन में संतुलन का अभाव होता है तो हमको वितित कर देता है संतुलन दो प्रकार का होता है, informal और formal, formal balance इसको हम अपचारिक संतुलन कहते हैं, जिसमें कि इसका मतलब क्या है, कि जो भी हमने design feature हमने कपड़े में include किया है, वो balanced way में होगा, means अगर वो बोध, अगर किसी भी, अगर किसी garment की center से इसको दोनों और देखें, तो वो दोनों side equal होगा, balanced होगा, और किसी एक ही direction में नहीं होगा, या एक ही side में नहीं होगा, जैसे कि आपको इस diagram में दिखाया गया है, जैसे किसी भी design में केंद बिंदू के चारो और समान दूरी पर एक ही आकार, एवं भार का विवरण सुसरजित हो तो उसे अपचारिक संतुलन कहते हैं, वैसी informal balance है, design में केंद बिंदू के चारो और समान दूरी पर एक अकार का विवरण ना हो, तो उनका बाहर समान हो तो इस अनपचारिक संतुलन कहते हैं means क्या है कि आपका कोई center है उसके चारोड अपने design बनाई गई है वो design तो सेम है लेकिन उनका जो weight है वो equal नहीं है तो आपका क्या होगा उसे हम क्या बोलेंगे informal balance अनुरूपता जिसे हम कहेंगे harmony another principle of design अनुरूपता किसी भी design का महत्पून सिध्धानत है किसी भी कपड़े के बायरूप और विश्य और उसके विशेस प्रयोग के बारे में विचार करें तो अनुरूपता उसकी अधार बुद्ध आफशकता है वस्त एवम परिधाम बनाने में design तत्वों एवम सिध्धानतों का उचित उप्योग उदासी को दूर करता है और अनुरूपता का अनुभाव देता है मेंस कि जो भी हम design features उसमें हम include कर रही है तो वो हमें क्या करेंगे कि बहुत ही उसमें जो भी हमने design principle कपड़े में ढाला है या प्रयोग किया गया है वो एक अनुरूप उसमों का जिसमें हार्मनी क्रेट करें जैसे कि आपको इस apparel में इस fabric में दिखाई पार रहा है कि जो ह हमने इसमें fabric use किया है वह क्या है कि overall design का है और उसमें जो जो design प्रयोग की गई है जिससे हमने परिधान बनाया है उसकी जो हार्मनी है वह उपर और नीचे का जो गार्मेंट है उसमें हार्मनी क्रेट कर रहा है ठीक है अगर इसमें हार्मनी नहीं होगा वह एबरपली या म और अपर का किसी और डिरेक्शन में हो रहा है दोनों में अनुरुपता और हार्मनी नहीं है तो वह हमारे design principle को follow नहीं करेगा और वह हमें एक अच्छा सा design बनके नहीं आएगा जो आकर्षित करें और जो हमें comfortability दे हमारी eyes को अब मैं यह कहना चाहूंगी कि design principles हैं और design elements है design elements को प्रियोग करके हम design बनाते हैं और design principles को follow करके हम design के हमारे elements उनको use करके हम design बना पारते हैं इसलिए हमें design principles को अच्छी से जानना चाहिए कि design principles को कैसे प्रियोग करके हम design create कर सकते हैं जिससे कि हम जो एक design में continuity वोला सकते हैं और जो bodness है और जो हमें मतलब की कहना चाहि हम उसको बत्ता नहीं है तो उसमें जो एक मॉनोटोनी है उसको हम ब्रेक नहीं कर पाएंगे और डिजैन हमारी अट्रीज इसी परपाएगी और जुआ जो जिस परपummy के लिए हम उसे बMayante करना चाहरे हैं वह ब SHD offer पाएगा व हमें design principles को follow करते वे design element का use करना चाहिए जिन पिसले lecture में design element के बारे में बताए गया था जो हमारे हैं line shape form इनको प्रियोग करके और design principles को follow करते वे हम design element का use करके design create करते हैं और उनको प्रॉपर तरह से प्रियोग करने के बाद हम कोई भी design create कर सकते हैं जो की हमारे लिए और customer जिसके लिए हम बना रहे हैं उसके लिए comfortability देगी उसको attractive look देगी और हमारे इसका प्रियोग करना बहुत ही आराम दायग और असान होगा धन्यवाद